श्री राश्ट्री राजपूत करनी सेना के अध्यक्ष दादा सुकदेवसिंग गोगामिली एक कार्यक्रम के उपलक्ष में मुंबई पधारे जहां श्री राश्ट्री राश्ट्री राजपूत करनी सेना के महराश्ट्रा सचिव डॉक्टर जीवन सिंग सोलन की एवं तारा मा चैरिटेबल ट्रस्ट के राष्ट्री अध्यक्ष धर्मेश जोशी ने दादा का स्वागत किया देखो आतित्य आओ इन्हों ने जो मान समान दिया है उसके हम अमेशा करदार रहेंगे और ब्राह्मन और राजपूत का अमेशा से इताल मेल रहा है वो चलता रहेगा महारणा प्रताब की वीर्ता की निशानी तल्वार भेट करके जो स्वागत किया उसके लिए बहुत बहुत तर्याले पहुचे कि इतनी खुशी और आपके मन में क्यूं था कि दादा आपके कार्याले पर आए सबसे पहले तुम्हें दादा का दन्याबात करता हूं कि उन्होंने मेरे जीवन की सबसे बड़ी इच्छा थी वो पूरी की जब पिछली बार उनसे बात की थी इस मुद्य को लेकर तेजे स्वयादो जी के तब उन्होंने बोला था कि तो अपना कम्टेंड वगरे सब का चालो करो प्रोसेस जीवन जी को पूरा प्रिडम दिया बात करते हैं तो वो उनको पसंद नहीं ही और उस कारण से उन्होंने पूरा समर्तन दिया और उन्होंने मुझे बोला था कि दर्मिश्मूर लिवासी भी गुजराती है गुजरात में भी दर्वा है राजपूत है और आप गुजराती भाशा देखने जाओ तो उसमें आप देखो कि गुजराती की संख्या बड़ी है जैसे आप कोजा भी पकड़ लो माराश्टन भी रेते हैं राजपूत गुजराती भी रेते तो यह सब चीजे जो भाशा के ओपर बुले गई है तो अबद्र भाशा के वजह से दादा बहुत नाराज है जैसे उन्होंने भी बोला कि हम धरना देने के लिए अपके सामने और उन्हें मुझे एक वादा किया था कि मैं आपके पास आपकी जगह पर आऊंगा और वहां बैटके मैं यह कॉन्फरेंस कराऊंगा यह मुद्दे को जैसे दादा ने बोला कि वह नेशनल टेलेविजन पर माफी मांगे या तर फिर उनकी दर्ड़ पकड़ होनी चीहें तो दादा को पूरा मुझे समझ करने इस पास